जय हिंद। तो आज मैं आपको बता दूँ कि शिक्षा मंत्री ने विधानसभा में एक पूरक प्रश्न में स्पष्ट रूप से यह कह दिया है कि जो भी टीचर वो गलत ढंग से नियोजित किए गए हैं, यानी जिनको नियुक्ति पत्र मिले हैं या नियोजित किए जा रहे हैं, उन सबों पर कार्रवाई की जाएगी। न केवल उन पर बल्कि जिन्होंने जिस पदाधिकारी ने उनको नियुक्त किया है उनको भी बख्शा नहीं जाएगा। और कोटि, मान लीजिए कि अगर ओबीसी का कोटि और उस पर अगर किसी जनरल ने उसको कब्जा लिया है या दूसरे ने कब्जा लिया है तो उस पर भी जाँच गहन चल रही है और उस पर भी कार्रवाई की जाए। इसका मतलब यह स्पष्ट तौर पे कहा गया है कि जो भी गलत ढंग से, चाहे वह किसी भी कोटि के और दूसरे कोटि में गए हों या फर्जी सर्टिफिकेट या फर्जी टेट जो एग्ज़ाम होते हैं उसके सर्टिफिकेट पर बहाल हुए, तो उन लोगों को बख्शा नहीं जाएगा, उन पर हर तरह की कार्रवाई होगी, वह चाहे जैसे भी हो, किसी भी हालात में नहीं बचेंगे। तो सारे सरकारी विद्यालयों का ऐसा माहौल बनाएँगे कि प्राइवेट स्कूल में कम से कम जाने की इच्छा हो। जी, कहना तो बड़ी आसान है, लेकिन आप जब ज़मीनी हकीकत पर आते हैं, किसी स्कूल में जाकर खुद आप देख सकते हो वहाँ की क्या हालात है। जब शिक्षक ही क्वालिटेटिव नहीं है, गुण गुणवत्ता से पूर्ण नहीं है, तो क्या आप उसको बनाएँगे? एक बंजर खेत में कितना भी उर्वरा शक्ति डाल दी जाए, लेकिन जब तक उसकी मिट्टी में वो उसके लायक ही नहीं होगा तब तक क्या उपजाऊ बनेगा? यानी जिसका बेस ही समाप्त है, जो बाहर न कमाने के बजाय यहाँ पे पंद्रह सौ दो हज़ार में नौकरी किए थे, क्या उनसे हम क्या अपेक्षा कर सकते हैं? तो आप कैसे सरकारी विद्यालय में ऐसा माहौल तैयार तैयार करेंगे? ये केवल हवा हवाई बात है। और जो क्वालिटेटिव टीचर पास है उनको तो आप जॉब दे नहीं रहे, कोर्ट तक नहीं जाने देंगे शिक्षा विभाग के तहत होने वाली नियुक्तियों के मामलों को। हाँ, नहीं जाने दीजिएगा, बीच में घोटाला कर देंगे तो कहाँ से जाएगा? तो ये तमाम चीज़ें जो है से सरकार की लापरवाही को दर्शाती है। बोलते तो बड़ी बड़ी बातें, ऊंच ऊंच बातें हैं, लेकिन कुछ भी धरातल पर नहीं होता है। और आप बिहार को अतीत यानी जो पहले था उसको लेकर कितने दिन ढोएँगे, अभी आपके पास क्या है ये तो उस दुनिया जानती है। तो तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते शिक्षा मंत्री का यह बयान कहीं ना कहीं उकसाऊ है और एक उबाऊ भी है। और जहाँ तक सीरियल दिसंबर और जनवरी को कब तक इंतज़ार करना पड़ेगा, तो ये अब जिस तरीके से एस टी टी दो हज़ार ग्यारह वाले ने केस लड़ कर देख सकते हैं कि कैसे मौका को, गए हुए मौका को हाथ में फिर से लाया और 18 सितंबर अगस्त से 17 सितंबर अप्लाई करेंगे, यानी जिन लोगों का छूट गया था उन तमाम अभ्यर्थियों की खुशी का क्षण है, क्योंकि उसमें अप्लाई करने का मतलब होता है कि लगभग 80 परसेंट आपके जॉब हाथों में, क्योंकि साइंस में खासकर देख सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे जगह है जहाँ पर अप्लाई ही नहीं किए गए, यानी कैंडिडेट ही नहीं है कि वहाँ पे भरा जा सके। तो साइंस के क्षेत्र में काफ़ी सीटें खाली है और विषय है जिसमें भी खालियाँ चल रही है। तो इसका मतलब है कि जिनको आवेदन करने का मौका मिलेगा, किसी भी कारणवश उनको जानकारी न होने के कारण या किसी भी वजह से अगर उसने अप्लाई नहीं किया तो उनको अच्छा मौका है और उनको जल्द ही नौकरी भी मिल जाएगी दिसंबर तक। तो ये तमाम चीज़ें हैं। सीटेट दिसंबर January को भी उनसे सीख लेनी चाहिए और इनके एक सख्त और एक कठोर कदम उठाते हुए सही ढंग से कोर्ट में इसको पेश करना चाहिए ताकि उनको भी कहीं ना कहीं मौका मिले, नहीं तो उनको करना पड़ेगा सातवें चरण का इंतज़ार, जो लगभग अब वक्त ही बताएगा कि इसकी बहाली कब। वैसे शिक्षा मंत्री तो बार बार कह रहे हैं कि छठे चरण की समाप्ति के बाद उन लोगों को लिया जाएगा, लेकिन अभी ऐसे तो इस साल तो टल ही चुका है, अब अगले साल की ही उम्मीद कर सकते हैं। जय हिंद।